पानी से आग पैदा होने का इतिहास नहीं है लेकिन आग भी पैदा हुई है रौकी नाम का इतिहास भी 1978 से लेकर 1981 तक सोला देशों में रौकी ने बहुत क्राइम्स किये इस अब जिमी काटर आप सबने अगर केज अफ चैप्टर 2 फिल्म देखी होगी तो आप सबी का ये सवाल होगा कि क्या हमें केज अफ चैप्टर 3 कभी देखने को मिलेगी भी या नहीं पर अब केज अफ चैप्टर 3 को लेकर काफी बड़ी अपडेट्स निकल कर आ रही हैं वैसे तो इस बात की कनफरमेशन केज अफ चैप्टर 2 के एंडिंग में हो गई थी कि केज अफ चैप्टर 3 जरूर बनेगी और जल्द से जल्द बनेगी पर अब हाली में खुद फिल्म के मेकर्स ने केज अफ चैप्टर 3 को लेकर आफिशल अनाउस्मेंट कर दी है और उन्होंने ये भी बता दिया है कि फिल्म की शूटिंग 2025 में शुरू हो जाएगी केज अफ चैप्टर 3 के अनाउस्मेंट के बाद सबी लोगों का सवाल है कि फिल्म के स्टोरी क्या होगी और जैसा कि हमने फिल्म की एंडिंग में देखा था कि एयर फोर्ट्स के हमले के बाद रौकी भाई का सोने से भरावा शिप पानी में डूब गया था और पानी में डूब टेवे रौकी भाई की हमको एक जलक भी देखने को मिली थी पर हमें ये क्लिरली नहीं पता चल रहा है कि रौकी भाई जिन्दा है या नहीं पर अगर केजेफ चैप्टर 3 बनेगी तो भाई रौकी भाई तो जरूर जिन्दा होंगे खर ये तो आने वाला समय बताएगा कि फिल्म की स्टोरी क्या होगी मेकर्स की तरब से फिल्म की अरॉसमेर तो कर दी गई है मेकर्स का कहना है कि फिल्म की शूटिंग 2025 में स्टार्ट हो जाएगी और फिल्म की शूटिंग में लगबग एक से डेट साल का समय तो लगेगा ही इसलिए हो सकता है कि फिल्म हमें 2026 के लाश्ट तक देखने को मिल जाए अभी प्रशान्त नील अपनी सालर फिल्म में बिजी है और सालर फिल्म के बाद इनकी जूनियर NTR के साथ NTR 31 फिल्म आने वाली है जो 2024 के लास्ट में रिलीस होगी इसलिए इन दोनों प्रजेक्ट के बाद प्रशान्त नील केजेफ चैप्टर 3 पर काम शुरू करेंगे इसलिए मेकर्स ने 2025 में केजेफ चैप्टर 3 की शूटिंग स्टार्ट करने का टार्गेट रगा है केजेफ चैप्टर 2 रिलीस होने के बाद जिस तरह से लोगों में चैप्टर 3 को लेकर हाइप बनी हुई है वैसी हाइप कभी बाहो बली 2 के लिए बनी थी और फिल्म में जिस तरह के सीन्स थे उसने तो सबी को अपना दिवाना बना दिया इन सबने लोगों का दिल जीत लिया था अब देखना तो ये होगा कि प्रशांत ने चैप्टर 3 में क्या लेकर आते हैं काफी लोग इस बात से भी खुश है कि कैज अफ चैप्टर 3 के रांस्पमेंट तो हो गई नहीं तो कई लोग सोच रहे थे कि हमें केज अफ चैप्टर 3 देखने को मिलेगी भी की नहीं पर मेकर्स की राउंसमेंट के बाद हमें ये बात तो फानल हो गए है कि देरी से ही सही केजे अफ चैप्टर 3 बनेगी जरूर काफी लोग कह रहे हैं कि प्रशांत निल की सालर फिल्म में हमें रॉकी भाई का कैमियो देखने को मिलेगा अगर ऐसा होता है तो हमें केजे अफ चैप्टर 3 में प्रभास का भी कैमियो देखने को मिलेगा जिससे फिल्म और काफी बड़ी फिल्म हो जाएगी और दोस्तों इसी के साथ आज की वीडियो हमारे खत्म होती है मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक किले गुड़ बाई अपना ख्याल रखेगा